इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूंगी आपसे कुछ ऐसे Indoor plants जिनको आप इस समय जो है जून जुलाई में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं और आप एक से ज़्यादा उनके जो है आप प्लांट बना सकते हैं खुद ही। तो सबसे पहले ये देखिए, ये है सिंगोनियम का प्लांट। तो इस समय आप इसकी जो है कटिंग लगा सकते हैं और इसकी कटिंग जो है एक हफ्ते में या दस दिन में जो है वो रूटिंग उसकी हो जाती है और आपका जो न्यू प्लांट है कटिंग के थ्रू बन जाता है। और मैंने बहुत सारे इस तरह के जो प्लांट हैं इससे बनाए हैं छोटी छोटी कटिंग लगा के। और ये देखिए, ये कुछ प्लांट मैंने एक महीना ही पहले इसमें दो कटिंग लगाई थी तो नीचे से इसका एक न्यू शूट्स निकला है। तो इस तरीके से आप जो है सिंगोनियम की कटिंग आप इस समय लगा सकते हैं। और अगला जो प्लांट है जिसकी आप इस समय कटिंग लगा सकते हैं तो वो है कोलियस का प्लांट। और अभी मैं आपको जितने भी छोटे-छोटे अपने कोलियस के प्लांट दिखाऊंगी, ये सभी मैंने कटिंग से तैयार किए हैं और अभी मैंने इनको गमलों में शिफ्ट कर दिया है। और क्योंकि गमलों में जो मेरे प्लांट लगे थे वो ऐसे ही पुराने और लैगी से प्लांट हो गए थे, तो इस समय जो है, इस समय आप जो है कोलियस की कटिंग भी लगा सकते हैं। तो क्योंकि कोलियस की कटिंग को लगाते ही रहना चाहिए, क्योंकि जो पुराने इसके प्लांट हो जाते हैं वो देखने में इतने सुंदर नहीं लगते हैं। तो जो, जो हम न्यू कटिंग से न्यू प्लांट बनाते हैं वो अच्छा लगता है देखने में भी। तो इस समय आप जो है कोलियस की कटिंग भी लगा सकते हैं। और ये देखिए, मेरे जितने भी ये प्लांट हैं छोटे-छोटे सभी मैंने कटिंग से तैयार करके अभी इनको गमलों में शिफ्ट कर दिया है। और ये है एग्लोनिमा के प्लांट। तो एग्लोनिमा की भी कटिंग आप इस समय लगा सकते हैं और ये भी जो है इस समय कटिंग से बहुत आराम से लग जाता है। और कटिंग लेने के लिए आप इस तरीके का, जैसे ये दो प्लांट हैं तो मैं चाहूँ तो यहाँ से इसको कट करके एज ए कटिंग उसको यूज़ कर सकती हूँ और नीचे का जो पार्ट बचेगा वहाँ से इसकी न्यू शूट्स निकलेंगी। तो इस तरीके से जो है प्लांट मल्टीप्लाई होते हैं। तो मेरे पास जो है गमलों की कमी रहती है, इसलिए मैं आपको काट के नहीं बता रही हूँ। और ये देखिए, एक मेरे पास जो है Lipstick Aglaonema है, तो इसकी भी आप जो है अगर आपका प्लांट जो है थोड़ा सा हाइट में हो जाए तो उसको भी आप जो है ऊपर से कट कर दीजिए, नीचे से इसके जो है दो शूट्स निकल जाते हैं तो आपका जो प्लांट है बुशी बन जाता है और आपको जो है एक इसकी कटिंग भी मिल जाती है। तो ये भी कटिंग से ग्रो हो जाता है। और ये है ड्रेसिना बार्बी डॉल और इसकी भी जो है कटिंग बहुत आराम से बरसात के सीज़न में चल जाती है। और जहाँ जो है फरवरी मंथ में जो अब ठंड का सीज़न या स्प्रिंग सीज़न रहता है तब इसकी जो है कटिंग बहुत आराम से लग जाती है। और ये देखिए, मेरा एक छोटा सा प्लांट है जो मैंने स्प्रिंग सीज़न में या फरवरी मंथ में मैंने इसको जो है कटिंग से बनाया था और अभी इसको मैंने गमले में भी शिफ्ट कर दिया है। तो इस समय आप बरसात के सीज़न में इसकी भी कटिंग ग्रो कर सकते हैं ड्रेसिना की। और ये है फाइकस के प्लांट, एक वेरीगेटेड है और एक नॉर्मल है, दोनों के आप इस समय जो है कटिंग लगा सकते हैं और बहुत आराम से इनकी जो है कटिंग लग जाती है। छोटी सी आपने एक इनकी ब्रांच लेनी है, थोड़ी सी हार्डवुड हो तो अच्छे से चल जाती है। और आगे जो मैंने कटिंग लगाई है वो भी आगे मैं दिखाऊंगी आपको, जो मैंने कटिंग ग्रो की है। ये है ग्रीन फाइकस की जो मैंने कटिंग लगाई थी, तो अभी ये मेरा छोटा सा एक प्लांट है फाइकस का तैयार हो गया है। तो फाइकस की भी कटिंग आप लगा सकते हैं। और ये देखिए इसकी जो है कटिंग आप सैंडी सॉइल में लगाइए और जिसमें जो है ज़्यादा रेत हो, और हमेशा मिट्टी को मॉइस्ट रखिए और कटिंग को छाया में रखिए। और ये है सॉन्ग ऑफ इंडिया, और इस समय आप जो है इसकी भी कटिंग लगा सकते हैं। और इसकी कटिंग को काट के आप कुछ दिन जो है पानी में रखिए, जहाँ डायरेक्ट जो है सैंडी सॉइल में आप इसकी कटिंग लगाइए तो इसकी भी कटिंग इस समय बहुत आराम से चल जाती है। तो जो मैंने कटिंग से तैयार किया है प्लांट वो भी मैं आगे आपको दिखाऊंगी। तो आप इस समय जो है सॉन्ग ऑफ इंडिया की भी कटिंग लगा सकते हैं। तो ये देखिए, ये है मेरा सॉन्ग ऑफ इंडिया का प्लांट जो मैंने कटिंग से बनाया है। और इस तरीके की आप जो है टिप से इसकी कटिंग लीजिए, थोड़ी सी सॉफ्ट वुड हो तो फिर आप उसको सैंडी सॉइल में ग्रो कर दीजिए और मिट्टी को हमेशा मॉइस्ट रखिए और छाया में रखिए कटिंग को जो आपने लगाई है। और ये है स्नेक प्लांट, तो इस समय आप इसकी भी कटिंग लगा सकते हैं। और ये मेरा जो आप प्लांट देख रहे हैं ये भी मैंने कटिंग से ही ग्रो किया है और मैं कहीं अपने जो है नेबर से लाई थी इसकी दो तीन कटिंग, तो उससे मैंने जो है दो गमलों में इसके जो है प्लांट बना लिए हैं। तो ये देखिए इसकी मैंने कटिंग जो है दो तीन महीने पहले लगाई थी, तो इससे जो है एक न्यू शूट्स भी निकल रहा है। तो इस समय आप जो है स्नेक प्लांट की जो भी आपके पास टाइप हो उसकी भी कटिंग आप इस समय लगा सकते हैं। और ये है मनी प्लांट, तो ये देखिए जो आप मेरा प्लांट देख रहे हैं ये मैंने कटिंग से ही बनाया है कोई डेढ़ एक या डेढ़ साल पहले। तो इस तरह का बनने के लिए प्लांट को एक डेढ़ साल लग जाता है और ये भी कटिंग से ही बनाया हुआ प्लांट है। तो इस समय आप जो है मनी प्लांट की भी कटिंग लगा सकते हैं और बहुत आराम से इन दिनों जो है मनी प्लांट की कटिंग लग जाती है। चाहे आप इसको डायरेक्ट मिट्टी में लगाइए, क्योंकि इसके हर लीव के साथ जो है एक छोटी सी जड़ होती है जिसको नोड बोलते हैं, जहाँ आपको जो है कट करके एक पाँच छः दिन के लिए जहाँ दस दिन के लिए पानी में रख दीजिए, तब भी उसकी जो रूटिंग हो जाती है पानी में, फिर आप उसको मिट्टी में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये देखिए हर लीफ के साथ जो है इसकी जड़ रहती है जिसको नोड भी कहते हैं। तो मनी प्लांट को भी आप इस समय जो है बहुत आराम से गर्मी के सीज़न में या बरसात के सीज़न में ग्रो कर सकते हैं। और ये है ड्रेसिना मार्जिनाटा, ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सा एक प्लांट होता है इंडोर में रखने के लिए, सेमी शेड में भी चलता है, एक आधे घंटे की धूप में भी अच्छे से चलता है। और इसकी आप इस समय कटिंग लगा सकते हैं। और ये देखिए मैंने अपने प्लांट को जो है प्रून किया था, तो उस वहाँ से जो है इसकी तीन शूट्स निकली हैं और मेरा जो प्लांट है बुशी बन बन गया है। तो इस समय आप इसकी भी कटिंग लगा सकते हैं जून जुलाई में बरसात के सीज़न में, क्योंकि ये काफ़ी हाइट में लंबा हो जाता है तो इसको जो है प्रून करना ही पड़ता है। तो जो आप ऊपर से काटें उसको एज ए कटिंग यूज़ कर लें।
और ये है डेविल्स बैकबोन या पेडिलेंथस और इसको भी आप इस समय कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। और जो मेरा ये प्लांट आप देख रहे हैं, ये देखिए कितनी ही सारी मैंने इसमें कटिंग लगाई है गमले में और इसकी कटिंग मैंने लगाई थी फरवरी या मार्च में लगाई थी। और ये देखिए अभी ये प्लांट जो है बिल्कुल हरा भरा हो गया है और इसमें मैंने दो तरह के जो डेवल्स बैकबोन होते हैं, एक वेरिएटेड और एक जो नॉर्मल है, दोनों की कटिंग लगाई थी। और ये देखिए दोनों के जो लीव्स है इस समय अच्छे से आ रहे हैं। तो इस समय आप इसकी भी जो है कटिंग लगा सकते हैं और ये भी जो है कटिंग से ग्रो हो जाता। अगला जो प्लांट है जिसकी आप इस समय कटिंग लगा सकते हैं तो वो है क्रोटोन का प्लांट। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरीके की आपने जो है हार्डवुड जो पेंसिल जितनी मोटी कटिंग हो उससे थोड़ी पतली हो वो भी चलेगी, तो उसको आप ले लीजिए और उसको ग्रो कीजिए रेत वाली मिट्टी में जिसमें जो है ज़्यादा रेत हो, तो उसमें आप अपनी कटिंग लगाएंगे तो क्रोटोन की कटिंग जो है कभी नहीं मरती है। तो उसको आपने फिर जो है हमेशा मिट्टी को मॉइस्ट रखना है और जब तक उसकी ग्रोथ शुरू ना हो तब तक आपने उसको कटिंग को हमेशा जो है छाया में और अच्छी लाइट में रखना है, धूप में नहीं रखना है। तो फिर इसकी भी कटिंग बहुत आराम से चल जाती है। और ये है डेफनबेकिया और मैं आपकी अभी दिखा रही हूँ आपको, ये मैंने कटिंग से बनाया हुआ मेरा प्लांट है। तो इस समय आप जो है डेफनबेकिया को भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। अगर आपका जो प्लांट है हाइट में काफ़ी लंबा हो गया है तो वहाँ से उसको कट कर दीजिए, जितनी हाइट रखना चाहते हैं उतनी हाइट रख लीजिए और ऊपर से कट करके उस ऊपर वाला जो पार्ट है एज ए कटिंग यूज़ कर लीजिए तो कर लीजिए, तो आपका जो प्लांट है कटिंग से इस समय बहुत आराम से तैयार हो जाता है। इसके मिट्टी को ज़्यादा गीला नहीं करना है, थोड़ा सा मॉइस्ट रखना है और छाया में रखना है, तो बहुत आराम से ये भी कटिंग से ग्रो हो जाता है। और ये है बहुत ही खूबसूरत सा indoor plant baby tears, semi shade में भी चलता है और hanging basket में बहुत ही खूबसूरत लगता है। और इस समय जो है इसकी कटिंग बहुत आराम से लग जाती है, छोटी-छोटी इसकी कटिंग आप लगा सकते हैं और कटिंग से ये इन दिनों बहुत आराम से तैयार हो जाता है और गर्मी के दिनों में अच्छे से इसकी कटिंग जो है चल जाती है। और ये देखिए इसकी मैंने छोटी सी एक ब्रांच लगाई है दूसरे गमले में, तो ये देखिए अच्छे से जो है इसकी कटिंग चल गई है। तो गर्मी के दिनों में या स्प्रिंग सीजन में जो इसकी जो है अच्छे से रूटिंग बहुत जल्दी होती है, सर्दी के दिनों में जो रूटिंग होने में थोड़ा सा जो है टाइम लगता है। और ये है बंडरिंग जू, तो इसकी मैंने कटिंग तीन चार दिन पहले लगाई थी, तो अभी ये थोड़ी सी स्टेबल होने लग गई है। तो इस समय आप जो है बंडरिंग जू की भी कटिंग लगा सकते हैं। और ये जो प्लांट है इंडोर में भी, आउटडोर में भी और सेमी शेड हर जगह जी अच्छे से चल जाता है। तो इस समय आप इसकी भी कटिंग लगा सकते हैं और चार पाँच दिन में इसकी जो है कटिंग लग जाती है। और ये है पॉइंसेटिया, गर्मी के दिनों में इसको धूप में नहीं रख सकते, इसको छाया में रखना पड़ता है। तो इस समय आप इसकी भी कटिंग ग्रो कर सकते हैं और गर्मी के दिनों में ये फुल धूप में रहता है और अच्छे से जो है फ्लावर इसमें जो है इसके रेड रेड जो लीव्स होते हैं वो आते हैं।
इसकी जो है कटिंग लगाऊंगी और ये देखिए मैं कटिंग ले रही हूँ क्योंकि यहाँ से काटूंगी, नीचे से इसकी जो न्यू शूट्स भी निकल रही है। और ये देखिए मैंने कटिंग ले ली है। और ये देखिए इस तरीके से आप जो है ये पेंसिल जितनी इसकी मोटी टिप से कटिंग ले जी, ले लीजिए। और मैं इसकी जो कटिंग इसी के ही गमले में लगा रही हूँ। मिट्टी को मैंने पहले ही मॉइस्ट करके रखा हुआ है और छाया में ही ये प्लांट मैंने रखा हुआ है। तो इस तरीके आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं।